आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही सिंपल तरीके से बनने वाली मटर पनीर की सब्ज़ी, वो भी बिना प्याज और लहसुन के। Hello my foodie friends, welcome to keep cooking with Priya. अगर आपको आज की हमारी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। मटर पनीर की सब्ज़ी तो आप अक्सर अपने घरों में बनाते ही होंगे, पर आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कुछ खास टिप्स एंड ट्रिक्स जिससे आप इसे बेहतर से बेहतरीन बना सकेंगे। आप यहाँ पर इस ग्रेवी का टेक्सचर देखिए, बिल्कुल यही टेक्सचर आप बना पाएँगे बहुत ही आसानी से, वो भी बिना प्याज और लहसुन के। इसके लिए प्लीज पूरी वीडियो जरूर देखिएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इसके लिए बनाएँगे एक बहुत ही बेहतरीन सा पेस्ट। इसके लिए एक छोटा सा मिक्सर ग्राइंडर का जार ले लें और उसमें डालें तीन टमाटर रफली चॉप करके। अब इसमें जाएगा एक इंच अदरक का टुकड़ा। फिर इसमें डालें दो हरी मिर्चें, ये आप कम या ज्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। और फिर इसमें डालें 12 से 15 काजू। यहाँ हर टमाटर के लिए मैंने करीब चार काजू लिए हैं, तो मैंने तीन टमाटर लिए हैं तो मैंने 12 काजू लिए हैं। अब इसमें डालें एक बड़ी इलायची, चार छोटी इलायची, पांच से छह काली मिर्च और दो लौंग। इसे आप अच्छे से पीस लें और इसका एक फाइन प्योरे बना लें। यहाँ पर मैंने खड़े मसाले पीसने में डाले हैं, इससे ग्रेवी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और जब साबुत मसाले मुंह में आते हैं तो वो अच्छे नहीं लगते, तो आप इसे मिक्सी में ही पीसते टाइम डालें। आप यहाँ देख सकते हैं प्योरे का टेक्सचर बिल्कुल अच्छे से पिस गई है। अब इसी में मैं मिला लूंगी सारे सूखे मसाले। यहाँ मैंने डाला है एक बड़ा चम्मच नमक, आधा बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर बहुत अच्छे कलर के लिए, एक चौथाई छोटा चम्मच दालचीनी पाउडर और आधा छोटा चम्मच चीनी। चीनी से बिल्कुल भी पनीर मीठा नहीं होगा, बस ये टमाटर की सारनेस को बैलेंस कर देगा। तो बस हमारा बेहतरीन सा पेस्ट बिल्कुल तैयार है। आइए स्टार्ट करते हैं मटर पनीर बनाना। यहाँ पर मैंने एक पैन में ले लिया है दो से तीन बड़े चम्मच देसी घी। आप चाहें तो तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर क्योंकि हमने प्योरे बनाने में काजू का इस्तेमाल किया था तो काजू और घी का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है। तो बेस्ट ऑफ टेस्ट के लिए मैं रेकमेंड करूंगी कि आप देसी घी का ही इस्तेमाल करें। अब बस घी गर्म हो चुका है, इसमें हम डालेंगे एक चुटकी हींग, फिर इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा। जीरा को आप अच्छे से क्रैकल हो जाने दें और इसके बाद हम इसमें डालेंगे हमारा बनाया हुआ टमेटो का पेस्ट, जिसमें हमने सारे मसाले ऑलरेडी डाल रखे हैं। पेस्ट डालने के बाद आपने इस मसाले को अच्छे से भूनना है, क्योंकि इसमें हमने कोई प्याज लहसुन का इस्तेमाल नहीं करा है तो आपको इसे भूनने में ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। बस आपने इसे इतना भूनना है कि जो टमाटर का रॉ फ्लेवर है वो बिल्कुल चला जाए।
मुझे इसे भूनने में सिर्फ़ पाँच मिनट का टाइम लगा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मसाले ने घी छोड़ दिया है और ये इकट्ठा हो गया है। तो बस इसी स्टेज पर हम इसमें डालेंगे एक कप पानी। मैंने उसी मिक्सी के जार में एक कप पानी डाल के इसमें डाल दिया है। तो बस अब आप इसे भी बहुत अच्छे से मिला लें और सिमर पर रख दें पूरे पाँच मिनट। हमारी जो बेस ग्रेवी है मटर पनीर की, अब वो बिल्कुल तैयार है। पर अभी सिर्फ़ जॉब हाफ़ डन है। अब इसमें जाएँगे कुछ ऐसे मसाले, कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स जो इसका स्वाद बेहतर से बेहतरीन कर देंगे। आप यहाँ देख सकते हैं कि मसाले ने घी छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। तो बस इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे एक ऐसा इंग्रेडिएंट जो ग्रेवी को एक बहुत ज़्यादा अच्छा टेक्सचर देगा और बहुत रिच बनाएगा। इसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच ताजी मलाई। ध्यान रखें कि ये मलाई बिल्कुल ताजी होनी चाहिए। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी। इसे हम अपने पाम्स के बीच में क्रश करके डालेंगे और इसमें डालेंगे आधा टीस्पून गरम मसाला। तो बस अब आप इन सारी चीज़ों को भी एक बार अच्छे से मिक्स कर लें। कोई देख के कह ही नहीं सकेगा कि ये बिना प्याज लहसुन की ग्रेवी है। अब बस आप देख सकते हैं यहाँ पे ग्रेवी थिक हो गई है। अब हम इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करेंगे एक कप पानी डालकर। यहाँ अगर आप चाहें तो आप इसमें आधा कप पानी और आधा कप दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पर क्योंकि हमने यहाँ पे मलाई ऑलरेडी डाल रखी है, इसलिए यहाँ पर मैं सिर्फ़ एक कप पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब मैं इसमें डालूँगी एक कप हरी मटर। इस मटर को मैंने पहले से ही ब्लांच कर लिया है। तेज गर्म पानी में आप मटर को डाल दें और दो मिनट तक अच्छे से उबालें। फिर आइस कोल्ड वाटर में इसे डाल दें। इससे मटर का कलर हमेशा ग्रीन बना रहेगा। तो यहाँ पे मटर डालने के बाद इसे बस एक मिनट तक मैंने पकाया है क्योंकि मटर ऑलरेडी ब्लांच्ड है। तो यहाँ पर आपको बस एक बात का ध्यान रखना है कि अगर आप रेस्टोरेंट वाला मटर पनीर चाहते हैं जिसमें बिल्कुल हरी हरी मटर दिखती है तो आपने ब्लांच्ड मटर डालने के बाद इसे ज़्यादा देर तक कुक नहीं करना है। बस यहाँ पर मैंने इसे एक मिनट तक कुक किया है, इससे मटर अपना कलर रिटेन करके रहेगी। अब हम इसमें डालेंगे 300 ग्राम फ्रेश पनीर, जिसे मैंने मीडियम साइज़ के क्यूब्स में काट लिया है। पनीर को सॉफ्ट बनाए रखने के लिए आप इसे गुनगुने पानी में 30 मिनट्स तक के लिए सोक कर दें और फिर इसे यूज़ करें। आपका पनीर हमेशा सॉफ्ट बना रहेगा। अब आपने ध्यान ये देना है कि यहाँ पर पनीर को भी ज़्यादा कुक नहीं करना है। पनीर को ज़्यादा कुक करने से वो थोड़ा रबड़ी हो जाता है और टेस्ट में बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। हमें सिर्फ़ पनीर को इतना कुक करना है कि वो मसाले और जूसेस सारे अब्जॉर्ब कर ले ग्रेवी के और पनीर अंदर से जूसी बना रहे। अब हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच ग्रेटेड पनीर। ढाबे वाले अक्सर पनीर को कद्दूकस करके ग्रेवी में डालते हैं। इससे ग्रेवी बहुत अच्छा टेक्सचर ले लेती है और थोड़ी थिक हो जाती है। इसे भी अच्छे से मिला लें और सिमर होने दें मटर पनीर को दो मिनट के लिए। आइए अब मैं जूम करके आपको इसका टेक्सचर दिखाती हूँ। देखिए बिल्कुल हरी हरी मटर और सॉफ्ट पनीर और इसकी ग्रेवी का टेक्सचर देखिए कितना अच्छा आया है।
तो बस अब हम इसे फिनिश ऑफ करेंगे एक टेबलस्पून बटर डालकर। ये बिल्कुल ऑप्शनल इंग्रेडिएंट है, पर इसे डालने से इसका टेस्ट बहुत इन्हांस हो जाता है। तो बस अब हमारा मटर पनीर बिल्कुल तैयार है। आप देख सकते हो कितना डिलिशियस लग रहा है। अब गैस की फ्लेम को करते हैं बंद और इसे करते हैं सर्व। तो आप इस मटर पनीर को किसी भी चीज के साथ एंजॉय कर सकते हैं, रोटी, नान, पराठा, राइस, पुलाव। बहुत ही यम्मी लगेगा ये मटर पनीर। एक बार इसे इस मेथड से जरूर ट्राई करके देखें और हमें अपना फीडबैक नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। अगर आपको आज की हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.